तन्मय भट्ट के बेडरूम में घुटनों पे खड़ा होना सीखना पड़ेगा।
Elvish यादव के दोस्तों ने अपने ही पाँव पे कुल्हाड़ी मार ली। दरअसल कल Elvish यादव के दोस्तों ने Samay Raina को रोस्ट किया था और उन्होंने Samay Raina को काफ़ी गंदा वाला रोस्ट किया था। आप सबसे पहले तो ये वाली वीडियो देखें।
समय उन लोगों में से आता है जो हमेशा अपने से कम टैलेंटेड लोगों से दोस्ती करता है, ताकि ग्रुप में सबसे ज्यादा टैलेंटेड वही रहे। क्या फायदा समय यार इतने अच्छे जोक्स लिखने के लिए, जब व्यूज के लिए तेरे को दीपक कलाल और उर्फी जावेद जैसे लोगों के साथ घूमना पड़ता है। नहीं को इज्जत शर्म बची है नहीं है, सारी बेच खाई, या जब कश्मीर से निकले थे तो वहीं छोड़ी आए। समय को अपनी कश्मीरी पंडित कम्युनिटी के लिए बहुत ज्यादा प्यार है और वो ओपनली इसके बारे में बात भी करता है, बट फिर वो मुनावर को अपना दोस्त बना देता है। भाई इसे डेमोक्रेसी नहीं, इसे हिपोक्रेसी कहते हैं, इंडिया के बच्चों को बिगाड़ कर। समय का मतलब होता है टाइम और समय का कंटेंट है टाइम पास। इंटरनेट पे फेमस होने से पहले समय जॉब करता था, उस जॉब का नाम था तन्मय भट्ट ब्लो जॉब। कोविड के बाद है ना, समय बच्चों से बहुत ज्यादा प्यार करने लगा है, क्योंकि कोविड के टाइम पे उन्हीं बच्चों के सुपर चैट से तो उसका घर चला है। समय के करियर से यह सीख मिलती है कि अगर आपको अपने पैरों पे खड़ा होना है तो तन्मय भट्ट के बेडरूम में घुटनों पे खड़ा होना सीखना पड़ेगा।
इस वीडियो के बाद Elvish यादव के फैंस Elvish यादव के दोस्तों को काफ़ी ज़्यादा हेट दे रहे हैं और Elvish यादव के फैंस कमेंट लिखते हैं कि Elvish यादव के ड्राइवर भी अब किसी के करियर के बारे में बताएंगे। देखो आप इस वीडियो के नीचे कमेंटों को पढ़ सकते हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में अपना फेवरेट यूट्यूबर का नाम लिखना बिल्कुल मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।